Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आपके लिए एक और वीडियो लेकर आया हूँ, टेक वीडियो और धमाकेदार tips and tricks के साथ आपके लिए हाजिर हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट हुए चलते हैं instagram पर। तो आपका मेरा ये आज का मेरा ये वीडियो है instagram के ही ऊपर। तो instagram पे आप जब ओपन कर लीजिए instagram आप ऐप को, तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि आप एक ऐप में, instagram की एक ऐप में कई सारे ढेर सारे यानी कि 10 20 कितने भी instagram अकाउंट चला सकते हैं। तो चलाने के लिए देखिए आपको करना क्या है कि एक ऐप में आप ये मत सोचिए कि एक ही instagram अकाउंट ही चलेगा। तो चलिए आप वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से। देखिए इस फोटो आइकन पे क्लिक करते हैं जो राइट टॉप बॉटम राइट में है, तो इस पर जब क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा instagram का जो ये अकाउंट है, ये इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है जब आप instagram अकाउंट को आप ओपन करते हैं। तो आपने यहाँ नोटिस किया होगा कि ये आपका जो instagram अकाउंट का यूज़र नेम जो होता है वह ऊपर लिखा रहता है। तो ऊपर उस जब आप इस पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर, सॉरी फ्रेंड्स, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे इस पर, देखिए क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए मेरे दो अकाउंट इसमें ऐड हैं, एक तो ये है, एक ये वाला है। तो अब देखिए फ्रेंड, ठीक है, इस पर हम ओके कर दूंगा तो अब देखिए ये स्विच हो जाएगा। अब ये मेरा दूसरा वाला instagram अकाउंट आ गया। इस पर आप देख सकते हैं मेरे फॉलोअर्स 5680। तो इस तरीके से देखिए आप फॉलोअर्स कैसे बढ़ाते हैं वो मैं वीडियो बना चुका हूं, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, चैनल पर जाके देख लीजिए कि instagram पर फॉलोअर्स कैसे बढ़ाते हैं। तो देखिए आप इस जब दोबारा से यहाँ पर क्लिक करते हैं इस जगह पर, देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि एक instagram app में कई सारे अकाउंट हम ऐड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है ऐड अकाउंट प्लस, इस ये इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसको देखिए या तो आप लॉगिन, ये है login into existing account या फिर क्रिएट न्यू अकाउंट, इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करके आप कर क्या सकते हैं। क्रिएट न्यू अकाउंट अगर आप करते हैं तो क्रिएट न्यू अकाउंट से आपको एक नया अकाउंट बनाने का जो पेज वो फॉर्म खुल जाएगा, उसको आप एंटर भर दीजिए या फिल कर दीजिए तो आपका तीन अकाउंट इसमें ऐड हो जाएंगे। अगर आपके पास कोई दूसरा अकाउंट पहले से ही बना हुआ है, आपके भाई का है या आप उसको अपने मोबाइल में चलाना चाहते हैं, तो हम लॉग इन, ये है जो log in into existing account, जब हम इस पर क्लिक करेंगे लॉग इन एग्जिस्टिंग अकाउंट पर, यानी कि आपका पहले से कोई instagram अकाउंट है तो उसका जो आपने जो भी यूज़र नेम होगा या जिस ईमेल आईडी से जो बनाया होगा उसको आप इसमें एंटर कर दीजिए, उसका पासवर्ड एंटर कर दीजिए और यहाँ से इसको लॉगिन कर दीजिए यहाँ से। तो आप लॉगिन कर देंगे तो फिर देखिए यहाँ पर आप बैक जाइए, जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इस जगह पर, यहाँ इस जगह पर जो आपका यूज़र नेम जो लिखा हुआ है, जो आपका instagram अकाउंट है उसका यूज़र नेम सबसे ऊपर लिखा रहता है। तो इस पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले तो दो आ ही रहे हैं क्योंकि मेरे दो इसमें ऐड हैं। आप तीसरा ऐड कर देंगे तो यहाँ पर तीसरा आ जाएगा और आप इसको स्विच कर सकते हैं ईजीली। बस आपको क्लिक करना है इसके ऊपर, यहाँ पर इनके ऊपर क्लिक करना है और आप इसको इजीली स्विच कर सकते हैं। अब देखिए ये स्विच हो गया। तो आप एक ऐप में कई सारे instagram अकाउंट चला सकते हैं और काफ़ी ईजी है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये मज़ेदार tips and tricks? तो ऐसे ही tips and tricks आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो मेरे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और घंटा दबा दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Bye bye.